रेखा और जया बच्चन में जबर्दस्त लड़ाई अकर दिखा रही जया का रेखा ने दिमाग ठिकाने लगा दिया नमस्कार में हूँ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NWF News रेखा और जया बच्चन ये वो दो नाम हैं जो फिल्मों की दुन्या पर राज कर चुके हैं अपने वक्त की सबसे बड़ी स्टार रही है दोनों भले ही अब फिल्मों में पहली जैसे सक्रिय ना रही हैं लेकिन चर्चाएं हमेशा होती रहती हैं क्योंकि दोनों राजनीती और संसद में भी रह चुकी हैं जया बच्चन जहां 2004 से अभी तक समाजवादी पाल्टी से राजसभा संसद हैं वही रेखा 2012 से 2018 तक राजसभा संसद के लिए मनोनीत की जा चुकी हैं जब रेखा पहली बार राजसभा पहुँची थी तब सदन में बैठी जया बच्चन उन्हें देख से ही असहज नजर आई थे वही जया बच्चन इतने लंबे वक्त से राजसभा में होने के बावजूद इसलिए चर्चा में रहती हैं क्योंकि अक्सर वह किसी भी मुद्धे पर बहस करती हैं अभी मौनसून सत्र के दौरान जया बच्चन अपने पती अमिताब के नाम को लेकर स्दन में बहस करती थे क्योंकि सभापती ने उनका पूरा नाम जया आमिताबच्चन बुला लिया जिस पर जयाबच्चन भड़क गई स्रीमती जया आमिताबच्चन जी सर सिर्फ जयाबच्चन बोलते तो काफी हो जाता यहां पूरा नाम लिखा था इसलिए मैंने रिपेट किया कि महिलाए अपने पती के नाम से जानी जाएंगे उनका कोई अस्तित्व नहीं है तो उनके कई पुराने किस्स्य और कहानियां सामने आ रहे हैं तो चलिए आज आपको एक ऐसा ही किस्सा सुनाते हैं ज्या बच्चन और रेखा की लड़ाई दुनिया जानती है कि बड़े परदे पर अमिताब बच्चन और रेखा की जोड़ी हिट रहे दोनों ने साथ में कई बहित्विन फिल्में की दोनों की रियल लाइफ की भी चर्चा हमेशा रही कहा जाता है कि दोनों बेहत कड़ी भी थे और ये बात ज्या बच्चन को जब पता चली तो वो आगबबूला हूँटी ऐसे में जया ने एक दिन रेखा को अपने घर पर डिनर के लिए बुलाया अमिताब शहर से बाहर सूटिंग कर रहे थे रेखा डिनर के लिए गई तो उनका स्वागत अच्छे से हुगा रेखा को लगा सब खेक ठाक है कोई दिक्कत तो लेकिन जब वो डिनर के बाद निकलने लगी तो जया बच्चन ने गुस्से में कहा चाहे कुछ भी हो जाए मैं अमित को कभी नहीं छोने हूँगी रेखा ये सुनकर तिल मिला गई कहते हैं उन्होंने जया को करारा जवाब दिया था और दोनों में खुब बहसबाजी भी हुई थी लेकिन रेखा इसी दिन समझ गई थी कि वो अमिताब की कभी नहीं हो पाएंगे इसके बाद अमिताब और रेखा के 20 दूरियां भी आ गई दोनों आकरी बार फिल्म सिलसिला में साथ नसर आये थी कहा जाता है कि ये फिल्म दोनों की लव लाइट को लेकर ही बनाई गई थी आलंकि फिल्म फ्लॉप थी लेकिन जिस तरह से जया बच्चन ने रेखा को चेताव दे दी थी उसी तरह रेखा ने भी जया को तकड़ा जवाब दिया था और दोनों की 20 तू-तू-मैमे हो गई थी फिलाल इन बातों को कई साल हो चुके हैं लेकिन बात रेखा जया बच्चन और अमिताब बच्चन की है तो वक्त वक्त पर इसका जिक्र होता ही रहता है अभी जया बच्चन सदन में लगातार अमिताब के नाम को लेकर सभापती से बहस कर रही है तो यह किस्ता फिर से जीवन तो उठा है ऐसे में इस खबर पर आपकी क्या रहा है कमिल में जरूर बताएं और सदन में जया बच्चन ने किस तरीके से बहस की है को विशल देशे बहस कि आपके सब्सक्राइब में जया मिताब बच्चन यह बोलना चाहती हूं मैं कलाकार हूं बोडी लाइंगेज समझती हूं एक्स्पेशन समझती हूं और सर मुझे माफ करियेगा मगर आपका तोन जो है is not acceptable we are colleagues sir you may be sitting on the chair and I remember when I went to school जया जी take your seat जया जी take your seat one second honorable members honorable members honorable no honorable members I know how to deal with it Jayaji you have earned a great reputation you have earned a great reputation you know an actor is subject to the director you have not seen what I see from here every day I don't want to repeat I don't want schooling I am a person who has gone out of the way and you say my tone no, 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 no no, no seat given to you no, you don't have flour now no enough of it enough of it no, enough of it you can't have it you may be anybody you may be a celebrity you have to understand the decorum no, nothing to it nothing no, no, not at all I will not bear it youth one second one second one second please, please sit down please take your seat no, no never carry an impression that only you build reputations we come here build reputations we live up to reputations nothing doing no you